सो, हो गेमर्स आज मैं खेलने जा रहा हूँ 500 Days In PALWORLD। आप लोगों को पता है कि इस गेम को मैंने 400 डेज के लिए खेल चुका हूँ, जहाँ पर हम लोगों ने लेजेंडरी से भी लेजेंडरी पाल को कैच किया हुआ है और कुछ बॉसेस को हम लोगों ने हराया है और यहाँ पर हम लोगों ने लेजेंडरी शाइनी पाल्स को भी कैच किया हुआ है। तो हम लोगों का टारगेट है कि यहाँ पर और भी बहुत सारे खतरनाक खतरनाक लेजेंडरी पाल्स घूम रहे हैं, ऑस्ट्रेलियन, जेट्रागॉन, निक्रोमस, पैलेडियस, जिसको हम लोग इस 500 डेज में पकड़ने की कोशिश करेंगे। तो क्या हम लोगों ने इन लेजेंडरी पाल्स को कैच किया हुआ है, तो ये जानने के लिए आप लोगों को आज का ये वीडियो देखना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले इन 400 डेज की वीडियो को अगर आप लोगों ने चेकआउट नहीं किया है तो जरूर से चेकआउट कीजिएगा, तभी आप लोगों की इस palworld की जर्नी अच्छे से समझ में आएगी। और इस palworld के प्लेलिस्ट का लिंक मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर दिया, तो आप वो जरूर से चेकआउट कीजिएगा, या फिर आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए आगे देखते हैं कि इस जर्नी में और भी क्या क्या चीजें हुई हमारे साथ। अभी मैं आ जाता हूं अपने वर्किंग बेस पे। यहाँ पर मैंने अल्ट्रा बॉल बनाने के लिए रखा हुआ है और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैंने 21 अल्ट्रा बॉल बनाया हुआ है, क्योंकि मेरे पास में इसको बनाने के लिए और भी ज्यादा रिसोर्सेस नहीं थे। यहाँ पर अब तुम लोग देख सकते हो कि हमारे पास अभी अल्ट्रा स्पेयर 24 हो चुके हैं, जो कि बहुत ज्यादा काम में आने वाले हैं। और गेमर्स, यहाँ पर मैंने बहुत सारी चीजों को अनलॉक किया और, और बहुत सारे पाल्स के सैडल को भी अनलॉक किया है ताकि मैं इनको क्राफ्ट करवा सकूं, और मैंने इनको क्राफ्ट करने के लिए रखवा दिया है। और, और यहाँ पर लेजेंडरी स्पेयर भी मैंने अनलॉक कर दिया है, असॉल्ट राइफल को भी हम लोगों ने अनलॉक कर दिया, उसके साथ साथ में एमओ को भी हम लोग अनलॉक कर दिया है, क्योंकि इन सभी को हमको क्राफ्ट करना है। और इलेक्ट्रिक फर्नेस को भी मैं यहाँ पर अनलॉक कर लेता हूँ, क्योंकि पाल मेटल इनगट जो है वो इसी में ही क्राफ्ट होने वाला है। सबसे पहली बात तो प्रोडक्शन असेंबली लाइन 2 मुझे बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। जो हाइपर शील्ड आप देख रहे हो ना, वो इसी में ही बनने वाला है। तो जल्दी जल्दी से मैंने इसको बनवाना स्टार्ट कर दिया है। चुटकियों में ये बन चुका है हमारा असेंबली लाइन। सबसे पहले तो मैंने हाइपर शील्ड यहाँ पर क्राफ्ट करने के लिए रखवा दिया है, क्योंकि इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है मुझे, क्योंकि मेरे पास में शील्ड बिल्कुल भी नहीं है और हमारे पास में बहुत सारे अनुबिस हम लोगों ने ब्रीड करवा दिया है। तो यहाँ पर हम अपने अनुबिस का लेवल अप भी करवा सकते हैं। तो ये रहा वो अनुबिस जिसका 3 स्टार हो चुका है, अब बस इसका 4 स्टार करवाना बाकी है, मतलब कि ये मैक्स लेवल अप हो जाएगा। तो यहाँ पर तुम लोग मैक्स हेल्थ देख सकते हो कि कितना इंक्रीज होने वाला है, और अटैक और डिफेंस भी तुम लोग यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो कि कितना इंक्रीज होने वाला है। 4 स्टार करने के लिए यहाँ पर हम लोगों को 64 अनुबिस चाहिए, तो जल्दी जल्दी से इनको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने 64 अनुबिस को सेलेक्ट कर लिया है। अब जल्दी से हम लोग इसका पावर अप कर लेते हैं। तो गेमर्स, इसी के साथ में हमारा अनुबिस 4 स्टार का हो चुका है। अब ये बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका है। यहाँ पर हमारा भी शील्ड भी क्राफ्ट हो चुका है, तो इसको मैंने इक्विप कर लिया है। ये हाइपर शील्ड हम लोगों को 1045 का डिफेंस जो है वो प्रोवाइड करता है, और जो पहले हम लोगों ने शील्ड पहन रखा था वो सिर्फ और सिर्फ 260 का ही डिफेंस हम लोगों को देता था। अब यहाँ पर मुझे पाल मेटल इनगट चाहिए, तो इलेक्ट्रिक फर्नेस यहाँ पर मैंने बनवा दिया है, क्योंकि इसी में ही हम लोग पाल मेटल इनगट क्राफ्ट करवा सकते हैं। और इसको क्राफ्ट करने के लिए और और पैलेडियम फ्रेगमेंट हम लोग को चाहिए। तो मैं चला जाता हूं अपने पुराने बेस पे।
और और फ्रेगमेंट लाने के लिए। और और फ्रेगमेंट लाने के बाद में यहाँ पर मैंने पाल मेटल इनगट को बनाने के लिए रखवा दिया है। जब तक से ये इनगट बनता है तब तक से मैं जाता हूँ यहाँ पर अपने ब्रीडिंग बेस पे, और यहाँ पर जितने भी अंडे को मैंने इंक्यूबेशन के लिए डाल के रखा था वो पूरे पूरे इंक्यूबेशन कंप्लीट हो चुके हैं। और सबसे पहली बात मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों ने अनुबिस और वैन ब्रन को तुम लोगों ने ब्रीड करवाने के लिए बोला था, तो यहाँ पर से हम लोगों को गैस what क्या निकलने वाला है। वैसे मैंने इसको ब्रीड करवा के मैंने हैच भी करवा दिया बहुत सारे अंडों को, बट यहाँ पर से तुम लोग देख सकते हो फ्लेरिस हम लोगों को इससे मिलता है जो कि फायर टाइप का पाल्स है। तो इतने सारे अंडे ना सबको जल्दी जल्दी से मैं हैचिंग करना स्टार्ट कर देता हूँ, लेकिन उससे पहले योरमन टाइड और सुजाकू को भी ब्रीडिंग करवा दिया है, जिससे कि हम लोगों को सुजाकू एक्वा मिलता है। तो इसके भी अंडों को मैं जल्दी जल्दी से कलेक्ट करके इंक्यूबेशन के लिए रख दूंगा। और आप लोगों के कमेंट से मुझे ये भी पता चला था तो कि रिलैक्सोसोरस और एलिजा को ब्रीडिंग करवाने से कौन सा पाल्स हमको मिलने वाला है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर इनका हम लोग हैचिंग करवाएंगे इनके अंडे का, तो हम लोगों को योरमन टाइड मिलने वाला है, मतलब कि ये वाला योरमन टाइड। तो इसका भी फिर हम लोग लेवल अप करवा सकते हैं। तो thank you so much यार, आप लोग इतना ज्यादा मुझे बताते हो, इतनी अच्छी अच्छी चीज है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरी पार्टी में तुम लोग चेकआउट कर सकते हो कि मैंने एक फ्लेरिस को लेवल अप करवाना भी जोरों शोरों से स्टार्ट कर दिया। थर्टी लेवल का हो चुका है, ये वन लेवल का था। और यहाँ पर जितने भी सारे फ्लेरिस और ब्रीड होंगे उनको इसके साथ में मैं लेवल अप करवा दूंगा, मतलब कि इसके स्टार्स हम लोग लेवल अप कर देंगे। और यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं कि फायर पोकेमोन जोरों शोरों से इतना ज्यादा लेवल अप इसलिए मैं कर रहा हूं, कैसे भी करके फ्रोस्टेलियन को पकड़ना चाहते हैं, तो इसीलिए मैं इतनी ज्यादा मेहनत कर रहा हूं। और उसको हराने के लिए हम लोगों को फायर पोकेमोन की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर तुम लोग किटसन को भी देख सकते हो, इसको भी हम लोग लेवल अप करवाने वाले हैं। यार बहुत सारे पोकेमोन है जिसको आज मैं लेवल अप करवाने वाला हूँ, जिसकी मुझे बहुत ज्यादा नीड है। तो जल्दी जल्दी से मैंने पूरे अंडे को हैचिंग करना स्टार्ट कर दिया और पूरे अंडे को कलेक्ट करने मैंने वापस से इंक्यूबेशन के लिए रखवा दिया है। पाल मेटल इनगट बन चुका था, तो यहाँ पर मैंने अपने लिए आर्मर क्राफ्ट करवा दिया। ये जब तक से क्राफ्ट होता है तब तक से मैं चला जाता हूँ कोल माइनिंग बेस पे, क्योंकि यहाँ पर मुझे कोल की बहुत ज्यादा जरूरत है। लेकिन वेट, अब तो मैं लेजेंडरी स्पेयर्स बनवा सकता हूँ, तो यहाँ पर मैं लेजेंडरी स्पेयर बनवाने के लिए रखवा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं सिर्फ ट्वेल्व लेजेंडरी स्पेयर्स बनवा सकता हूँ। और यहाँ पर हमारा आर्मर जो वो बनकर तैयार हो चुका है, और उसके साथ साथ में मैं हेलमेट भी क्राफ्ट करवा देता हूँ। लेकिन गेमर तुम लोग देख सकते हो कि यार लुक तो बहुत ही ज्यादा हीरो वाला है मेरा, भाई बहुत ज्यादा कूल लग रहा हूं मैं। और यहाँ पर हमारा हेलमेट भी क्राफ्ट हो चुका है, तो उसको भी मैं इक्यूब कर लेता हूँ। तो यहाँ पर 272 कार्बन फाइबर मैं बनवा सकता हूँ, तो यहाँ पर मैंने क्राफ्ट करवाने के लिए रख दिया। और यहाँ पर लेजेंडरी स्पेयर भी बन चुका है, तो इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, जो कि आज फ्रोस्टेलियन को पकड़ने में बहुत ज्यादा मदद में आने वाला है। और यहाँ पर तुम लोग मेरी पार्टी चेकआउट कर सकते हो। टोको टोको को भी मैंने यहाँ पर ऐड किया हुआ है। अब ये क्यों ऐड किया हुआ है तुम लोगों को आगे जाके पता चलने वाला है जब हम फाइट करेंगे। यहाँ पर अपने प्यारे से बकरे को मैंने रखा हुआ है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल है। बुशी को रखा हुआ है, फ्लेरिस को रखा हुआ है जिसके ऊपर उड़ के मैं जाने वाला हूं। और ये किटसन, वैसे इसको इतना भी ज्यादा ट्रेन नहीं किया है, बट इसके ऊपर मेरे को ट्रस्ट है तो तुम लोग देख सकते हो कि कौन कौन से पोकेमोन मैं लेके जा रहा हूँ। सो गेमर्स फाइनली हम लोग फ्रोस्टेलियन के इलाके पे तो आ चुके हैं। गेमर्स सच्ची बता रहा हूँ, मुझे ना बहुत ज्यादा डर लग रहा है, पता नहीं क्यों डर लग रहा है, बट सच में लग रहा है। और वो रहा फ्रोस्टेलियन का बच्चा। भाई सच में बता रहा हूँ, इसको तो आज हम लोग कैच करके ही रहने वाले हैं। चौदह हजार का बस हेल्थ है इसका। तो सबसे पहली बात मैं निकालने वाला हूँ अपने टोको टोको को। अब तुम लोग सोच रहे हो कि ये पिद्दी सा चूहा क्या करने वाला है। चूहा नहीं, कौवा क्या करने वाला है। अभी तुम लोग देखो क्या करने वाला है ये। लेट्स गो गेमर्स, ये मेरे को देख लिया। ओके, नहीं देखा इसने, नहीं तो मैं तो भाई यहीं पर ही मर जाता, बट कोई बात नहीं। अब यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो। व्हाट, मैंने तो ये बिल्कुल भी नहीं सोचा था भाई, सच्ची बता रहा हूँ। ये तो सोलह का डैमेज दे रहा है, ये तो मैंने एक्सपेक्ट किया ही नहीं था। और इसने मुझे जमा दिया। वेरी नाइस, उसके साथ में डबल अटैक भी कर दिया इसने। भाई टोको टोको तो बिल्कुल भी काम में नहीं आ रहा है। ओके, ये ब्लास्ट भी होता है, ये मेरे को नहीं पता था, बट ओके मैंने यहां पर अपने बकरे को फेंक दिया है इसके ऊपर लड़ने के लिए। और फ्रोस्टेलियन मेरे पीछे आ चुका है। नहीं, मेरे को मरना तो बिल्कुल भी नहीं है। वेरी नाइस भाई, एक एक का डैमेज दे रहा है, लेकिन तुम लोग देख सकते हो कि बारह हजार इसका हेल्थ हो चुका है। गाइस मैं सच्ची बता रहा हूँ, आज तो हम लोग इसको कैच करके ही रहेंगे यार। तन बदन पे भी आग लग चुका है, और तुम लोगों को पता है कि अगर फ्रोस्टेलियन को आग लग जाती तो इसका हेल्थ कितना ज्यादा कम होने लगता है। लेट्स गो गेमर्स, यार सच्ची बता रहा हूँ, ये तो बड़ा कूल है। अब यहाँ पर सभी को मौका देने वाला हूं मैं लड़ने के लिए, मतलब कि यहाँ पर मैं बूशी को भी निकालने वाला हूँ, जो कि फाइटर टाइप का पाल्स है हमारा। और मैं तो जम गया, मुझे ये ध्यान रखना है कि मेरे को बस नहीं मरना है। अगर मैं मर गया ना यार, और ये तो लाइटिंग इफेक्ट कर रहा है भाई, तन बदन पे भाई पूरा बिजली दौड़ा दे रहा है, और ये ज्वालामुखी फेंक रहा है भाई। मेरे पाल्स ओपी है, मैं सच्ची बता रहा हूँ गाइस। लेट्स गो। मैं तो इसको मार भी नहीं रहा हूं, उसके बाद भी ये मेरे पीछे पड़ा हुआ है मुझे मारने के लिए। इसको शर्म नहीं आ रही है। बूशी सामने है लेकिन उसको नहीं मार रहा है, लेकिन बूशी सिर्फ और सिर्फ उसको एक एक का डैमेज दिया जा रहा है। बूशी यहाँ पर डेंजर में आ चुका है, तो यहाँ पर मैंने फ्लैरिस को भेज दिया उससे फाइट करने के लिए। और यहाँ पर भवंडर ही भवंडर, हमारा फ्लैरिस जिंदाबाद। लेकिन वो बहुत ज्यादा कम डैमेज दे रहा है, और ये तो मुझे मारने के लिए मेरे पास में आ रहा है, बट मेरे को पता है कि इससे मुझे बचना कैसे है। फ्लैरिस भी एक एक का डैमेज दे रहा है यार, सच्ची बता रहा हूं मैं, बट कोई बात नहीं। हमारा जो बकरा है ना वो बहुत ज्यादा ओपी है, वो तो संभाल ही लेगा। और यहाँ पर अभी किटसन की बारी है, उसको भी मैं भेजने वाला हूँ यार। लेकिन लिटरली गेमर्स तुम लोग देखो, दस हजार की हेल्थ हो चुकी है। अरे लेट्स गो यार, ये देखो कहाँ अटक गया ये, नाकाम कोशिश कर रहा है ये मुन्ना। किटसन को निकाल देता हूँ यहाँ पर मैं जल्दी से। किटसन मेरे भाई अपना कमाल दिखा दे। क्या किटसन इसको मार पाएगा? और ये तो आग का ज्वालामुखी फेंक रहा है इसके ऊपर। Let's go gamers. But इसका यार स्मैविंग डैमेज बहुत ज्यादा कम है, लेकिन कोई बात नहीं, फ्रोस्टेलियन का हेल्थ कम हो रहा है ना, वही बहुत है। और यहाँ पे क्या ही अटैक किया फ्रोस्टेलियन मेरे ऊपर। मैं मरना बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं, अगर मैं मरा तो हम लोग इस फ्रोस्टेलियन को डिफीट नहीं कर पाएंगे और कैच भी नहीं कर पाएंगे, तो मुझे तो बच बच के रहना पड़ेगा। और इसके साथ साथ में मैं भी मारना इसको स्टार्ट कर देता हूँ। और ये क्या यार, सच में बता रहा हूँ, ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। फ्रोस्टेलियन का हेल्थ 7000 हो चुका है। लेट्स गो गेमर्स, क्या बात है यार, मेरे पास तो ओपी है, तुम लोग देख रहे हो ना मेरे पास कितने ओपी है। वैसे मैंने इसको बहुत ज्यादा ड्रेन किया हुआ है, तब जाके इतना खतरनाक अटैक कर रहे हैं। खतरनाक अटैक तो नहीं कर रहे हैं, बट तुम्हारा भाई ओपी है ना, तो उनको अटैक करवा रहा है। यार सच में फ्रोस्टेलियन को डॉज करना थोड़ा मुश्किल तो है। और मेरे पास में आज तो लेजेंडरी वाला स्पीयर भी मैंने बना के रखा हुआ है, तो ये तो कैश तो करके रहूंगा मैं इसको। और यहाँ पर हमारा बकरा जो है वो उसका हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो चुका है, डेंजर पे आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने बूसी को भेज दिया इसे फाइट करने के लिए। यार लेकिन बूसी यार एक एक का डैमेज दे रहा है, फाइटर टाइप का पोकेमोन होने के बावजूद कुछ भी अटैक कर रहा है वो सिर्फ एक एक का ही डैमेज दे पा रहा है। बूसी को मैंने बहुत ज्यादा ट्रेन किया है, लेकिन उसके बाद भी तुम लोग देख सकते हो कि फ्रोस्टेलियन को वो डैमेज नहीं कर पा रहा है। और यहाँ पर एक बार फिर से मुझे इसने फ्रीज कर दिया है। गेमर्स बहुत देर तक फाइट करने के बाद भी इसका हेल्थ तुम लोग देख सकते हो कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। भाई सच बता रहा हूँ, फ्रोस्टेलियन है तो खतरनाक बहुत ज्यादा। ये देखो, अरे नहीं यार सच में बता रहा हूँ, अनएक्सपेक्टेड ही अटैक करता है मेरे ऊपर। और यहाँ पर फ्रोस्टेलियन को शौक भी लग गया, क्या बात है यार, पहली बार यहाँ पर फ्रोस्टेलियन को शौक लगते हुए देखा मैंने। और यहाँ पर मैं बार बार अपने पाल्स को चेंज कर रहा हूँ क्योंकि ये मरे ना और ये जल्दी जल्दी से रिकवर कर जाए, क्योंकि जब ये इन्वेंट्री में हम इसको बुलाते हैं ना तो इनका हेल्थ जो है वो रिकवर हो जाता है। तो इसीलिए मैं इनको बार बार से चेंज कर रहा हूँ ताकि ये कोई भी फेंट ना हो। भाई साहब सच्ची बता रहा हूँ, अब तो इसका हेल्थ 3000 हो चुका है। अब जल्दी मैं इसको कैच करने वाला हूँ, तो, तो जल्दी जल्दी से मैंने भी इसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया है। इस फ्रोस्टेलियन के बच्चे से फाइट करते करते भाई तुम लोग देख सकते हो रात हो चुकी है सुबह से, लेकिन उसके बाद भी अभी तुम लोग इसका हेल्थ देख सकते हो 2700 है। मेरा आर्मर जो है ना वो अच्छा है, इसलिए मैं यहाँ पर बच जा रहा हूँ, नहीं तो यार अभी तक से मैं मर चुका रहता। ओ नहीं, मैं यहाँ पर डॉच नहीं कर पाया, बट कोई बात नहीं, यहाँ पर तो मुझे बिल्कुल भी नहीं मरना। इसकी हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो चुकी है, अगर इस टाइम मैं मर गया ना भाई तो पूरा पूरा मेरा मेहनत जो वो बर्बाद हो सकता है।
ये तो कैच होने का नाम ही नहीं ले रहा है। अरे यार ये तो गड़बड़ हो गया बहुत ज्यादा। इसका हेल्थ और भी ज्यादा कम करना पड़ेगा तब जाके ये कैच होने वाला है हंड्रेड परसेंट। इसका हेल्थ सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी सिक्स हो चुका है, तुम लोग देख सकते हो। क्या अब ये कैच में आने वाला है? अभी भी सिक्स परसेंट ही दिखला रहा है कैप्चर रेट। तो ये कब कैच में आने वाला है मुझे तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। क्या मैं इसको पकड़ भी पाऊंगा? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इसको मैं किस तरीके से पकड़ूं। गाइस परसेंट बढ़ना स्टार्ट हो चुका है, लेट्स गो। अब तो मैं पक्का इसको कैच कर सकता हूं। तो यहाँ पर मैंने थर्टीन का हेल्प कर दिया इसका। अब उसके बाद मैंने लेजेंडरी स्पेयर फेंक दिया इसके ऊपर, लेकिन यहाँ पर ये कैच होने का तो नाम ही नहीं ले रहा है। मैंने इसके ऊपर अटैक नहीं किया, ये उसके बाद भी मर गया। ये फ्रोस्टिलियन के बच्चे पे तो मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है यार। मैं सच बताऊं, करूं तो करूं क्या मैं? इतना मेहनत किया, सब का सब पानी में चला गया। तो गेमर्स यहाँ पर मैं अपने बेस पे आ चुका हूँ और यहाँ पर तुम लोग मेरी पार्टी चेकआउट कर सकते हो कि मैंने जितने भी पोकेमोन रखे हुए हैं ना, पूरे के पूरे वाटर वाले रखे हुए हैं, फैंगलोप को छोड़ के, क्योंकि ये ट्रैवलिंग के लिए यूज करने वाला हूं मैं, क्योंकि भाई इसके ऊपर बैठ के उड़ने मतलब उड़ नहीं सकते हैं, मतलब जंपिंग जपांग करने में बहुत ज्यादा मजा आता है और ट्रैवलिंग अच्छे से होता है। और यहाँ पर मैंने अठारह लेजेंडरी स्पेयर और बनवा दी है, क्योंकि भाई इसकी मुझे सबसे ज्यादा जरूरत है। यहाँ पर टोटल थर्टी यहाँ पर हमारे पास में लेजेंडरी स्पेयर्स है। एंड अभी मैं अपने कैप्चर पावर को भी हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं, क्योंकि लीफ मन एफ्यूजिस मेरे पास में इनफ हो चुका है, तो हम लोग अपने कैप्चर पावर को भी इंक्रीज कर सकते हैं। यस लेट्स गो गेमर्स, पूरा फुल हम लोगों ने मैक्स कर दिया अपने कैप्चर पावर को। तो गेमर्स हम लोग लावा वाले माउंटेन की तरफ आ चुके हैं और यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो यार कि ये किसका स्टैचू है। तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना, मुझे तो पता है किसका स्टैचू है, क्योंकि प्रीवियस एपिसोड में हम लोगों ने I guess इस पाल को देखा है। और गेमर्स तुम लोग यहाँ पर चारों तरफ देख सकते हो यार, पूरी जमीन बंजर पड़ी हुई है और चारों तरफ कंकाल ही कंकाल हमें दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर ये क्या हम लोगों को 34 लेवल का रिप्टायरो दिख चुका है। ये फायर टाइप का पोकेमॉन है, तो इसीलिए मैंने वाटर टाइप के पोकेमॉन को यहाँ पर जितने भी है वो सब ला लिया है। तो इसके ऊपर जरा हम लोग टेस्ट कर लेते हैं कि ये कितना डैमेज करने वाला है। सुजाकू एक्वा एट एटी का डैमेज कर रहा है, अनबिलीवेबल भाई, सच्ची बता रहा हूँ यार, तगड़ा इफेक्ट कर रहा है ये तो। देखो सुजाकू पे तो ये अटैक ही नहीं कर पा रहा है। गॉफिन को यहाँ पर मैंने निकाल दिया है एंड इसका हम लोग अटैक देखने वाले हैं। मैं बच गया, नहीं तो मैं मर सकता था। और एक ही अटैक में इसको तो मार दिया भाई। गॉफिन ना एक नंबर पोकेमॉन है, अगर तुम लोगों को नहीं पता तो बता दूं भाई, सच बता रहा हूँ, कतई ओपी है ये तो।
अब यहाँ पर मैं फेंगलोप को निकालने वाला हूँ, क्योंकि मेरे भाई यहाँ पर अभी हम लोग सैर सपाटा करने वाले हैं। ये देखो ये देखो यार, ये डबल जंप भी करता है, अगर तुम लोग को नहीं पता तो बता दूं। कैलपेसिया इग्निशिया, I guess यही नाम है इसका। और ये व्हाट, अच्छा ये तो मछली है। अरे यार ओ my God, ये तो उतरते ही मार। अरे इसको मत मार, इसको मत मार, इसको मत मार, इसको मेरे को पकड़ना है। अरे पागल फेंगलोप कहीं का यार। यार फेंगलोप भी बहुत ज्यादा ओपी है, सच बता रहा हूँ। तुम लोग देख रहे हो ना इसका अटैक क्या ही कर रहा है ये। अरे भाई मारना उसको, खड़ा हुआ क्या देख रहा है, ये तो मार ही नहीं रहा है उन लोगों को। व्हाट, ये तो पानी भी नहीं फेंक पा रहा है भाई, तेरी बस की बात नहीं है। मैं तो बोलता हूँ सुजाको को बुला लेता हूँ, नहीं तो मैं मर सकता हूँ यहाँ पर। और इनको भी मेरे को पकड़ना है, तो मैंने इसके ऊपर रेड बॉल फेंक दिया, लेकिन मिस हो चुका है। बट इस बार ये कैच में आ जाएगा, कम लेवल का है इसलिए हम लोग इसको कैच कर लिया है। यस गेमर्स, इसको हम लोगों ने वैसे कैच कर लिया है। भाई सब सच्ची बता रहा हूँ यार, क्या ही ओपी है हमारे पास यार। अब धीरे धीरे हम लोग अपने वाटर पोकेमोन को भी और भी ज्यादा लेवल अप करवाएंगे। और यहाँ पर एक्सप्लोर करते करते मुझे एक पायरिन दिख चुका है। ये वो वाला पायरिन नहीं जो हम लोगों ने पकड़ा था। और ये कौन सा पोकेमोन है? विक्सन। इसको तो हम लोगों ने कैच कर रखा है, लेकिन इस पायरिन को हम लोगों ने कैच नहीं किया हुआ है। जो हम लोगों ने किया था वो पायरिन नॉक्ड था, और ये फायर टाइप का पोकेमोन है। तो यार इसको, और यहाँ पर जितने भी पोकेमोन हम लोग को देखने के लिए मिलने वाले हैं ना, ये सबके सब फायर टाइप के पोकेमोन हो गए, क्योंकि ये ज्वालामुखी वाला एरिया है ना इसलिए। और यहाँ पर मैंने अपना पोके बॉल फेंक दिया है। यार ये तो ग्रीन वाले पोके बॉल पे ही कैच हो चुका है, क्या बात है। और इस पायरिन को तो मैंने मार ही दिया, क्योंकि बहुत ज्यादा उचक रहा था ये, तो इसको मैंने खत्म ही कर दिया। तो गेमर्स, इस एरिया को तुम लोग देख सकते हो, बड़ा ही अजीब सा एरिया है, सच्ची बता रहा हूँ मैं। और बड़े बड़े से बिल्डिंग बने हुए हैं। मेरे को ऐसा लगता है कि यार ये कुछ रहा होगा, लेकिन यहाँ पर जैसे ही ज्वालामुखी फटा ना, तो ये पूरा शहर जो वो तहस नहस हो चुका है। ये देख के तो ऐसा ही लग रहा है। और यहाँ पर एक्सप्लोर करते करते मुझे एक डंजन दिखाई पड़ा है, तो ऑफ कोर्स मैं इसके अंदर जाने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले ये खजाना को लूट तो लूँ मैं। और यहाँ पर तो गीगा स्पेयर्स और सिर्फ गोल्ड कॉइन मिला है, जो कि मेरे कुछ भी काम का नहीं है। और यहाँ पर मैं डंजन के अंदर आ चुका हूँ, तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कि यार ये कौन सा पोकेमोन है, बड़ा अजीब सा लग रहा है। और ये डार्क टाइप का पोकेमोन है, ये तो कौवा है, क्या बात है मेरे भाई, लेकिन ये बड़े वाले कौवे हैं। पेन किंग को मैंने इसके ऊपर निकाल दिया फाइट करने के लिए, और मैं भी इनको मारना स्टार्ट कर देता हूँ। और इनको भी मेरे को पकड़ना है, तो इसके ऊपर मैंने पोकेबॉल फेंक दिया है, लेकिन इसमें रेड वाला पोकेबॉल फेंका था और ये तो टेलीपोर्ट होके मुझे यार मार गया। यार ये बड़ा खतरनाक सा पाल है, डार्क पाल है, तो इसलिए थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा मेरे को।
ये देख रहे हो तुम लोग, मैंने अच्छे वाला आर्मर पहना हुआ है इसलिए मेरे को ज्यादा डैमेज नहीं कर पा रहे हैं। पर टोको टोको यहाँ पर आ चुका है और मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा, नहीं तो मेरे ऊपर ये फट भी सकते हैं। और ये आप लोग देख सकते हो टोको टोको यार सच बता रहा हूँ बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और मैंने यहाँ पर फैंगलोप को बुला लिया है क्योंकि मुझे यहाँ से जल्दी से जल्दी निकलना है, नहीं तो मैं मर भी सकता हूँ। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे क्या ही खतरनाक तरीके से फटे ले रहे हैं सबके सब। ये तो पूरा का पूरा लावा वाला एरिया है भाई, सच बता रहा हूँ अगर मैं गिरा ना यहाँ पर तो मैं तो पूरा जल के राख हो जाऊंगा। और यहाँ पर तो यार 3 से 4 एरिया है, तो कौन से एरिया में मुझे जाना चाहिए, तो इस वाले एरिया पे मैं चला जाता हूँ। और टोको टोको इस एरिया पे भी है, तो मुझे जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना पड़ेगा। और PDIF के बंदे भी यहाँ पर है, तो भाई इनसे तो मुझे पंगा ही नहीं लेना है। तो आप लोगों ने देखा मैंने क्यों रखा हुआ है फैंगलोप को, भाई बहुत ज़्यादा काम आता है ये। और इस तरफ क्या है भाई, सच बता रहा हूँ यहाँ पर तो खजाना ही खजाना, लेकिन खजाने में कुछ भी नहीं, सिर्फ गीगा स्पीयर एक मिला हुआ है और पालसोल मिले हुए हैं। पालसोल से हम लोग अपने पाल को लेवल अप भी कर सकते हैं। और मैं मरा नहीं, फैंगलोप के होते हुए मुझे कुछ भी नहीं हो सकता है। और ये वाला कौन सा मुसांडा है, मुसांडा लक्स। ओके ये मुसांडा लक्स है, मुझे तो देखने में बड़ा अजीब सा लग रहा था, तो इसको मैं नहीं पकड़ने वाला हूँ क्योंकि इसको भी मैंने पकड़ रखा है। यहाँ पर का खजाना मैं लूट लेता हूँ और यहाँ से हम लोग चलते बनते हैं फिर। और ये तो लवंडर पाल है जिसको मैंने खरीदा हुआ था यार, इसको तो मैं पकड़ूंगा। और तुम लोगों ने कमेंट करके मेरे को बताया था कि इस पाल को तुम अपने इन्वेंट्री में रख सकते हो, पार्टी में रख सकते हो, ये हेल्थ को रिकवर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो मैंने अपने फैंगलोप को बुला लिया है और मैंने यहाँ पर भेज और यहाँ पर मैं भेजने वाला हूँ अपना गॉफिन को। और यार ये लवंडर कहाँ चली गई, वो तो ऐसा लगता है कि जल के राख हो चुकी है, बट कोई बात नहीं, अब मैं कुछ कर भी तो नहीं सकता, वो मर चुके हैं। तो मैं फैंगलोप को बुला लेता हूँ वापस से। गेमर्स मैं सच्ची बता रहा हूँ, तुम लोग देख सकते हो चारों तरफ लावा ही लावा। सच्ची बता रहा हूँ अगर मैं यहाँ पे गिरा ना तो मैं तो भाई जिंदा नहीं उठूंगा और मेरा सामान भी इसके अंदर चला जाएगा लावा के अंदर, तो फिर मैं रिकवर भी नहीं कर पाऊंगा। और यहाँ पर सैंडी गेट के बंदे हैं यार, सच बता रहा हूँ ये तो हर जगह पे ही रहते हैं। फैंगलोप जो वो बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा है यार मेरे ट्रैवल करने में, तुम लोग देख सकते हो। और इस लावा वाले एरिया में तो मुझे कोई भी बॉस नहीं दिखा, तो यहाँ से मैं चला जाता हूँ। तो गेमर्स यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि क्या ही नज़ारा है यार, झरना यहाँ पर से नीचे गिर रहा है भाई, सच बता रहा हूँ बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल सा लग रहा है। बट दूसरी तरफ तुम लोग देख सकते हो कि मौत का मंजर मुझे दिखाई दे रहा है।
चारों तरफ लावा ही लावा। भाई सच बता रहा हूँ, खतरनाक तो है ये एरिया, बट क्या हम लोगों को ऐसा ही खतरनाक खतरनाक पाल्स यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाले हैं, वो तो एक्सप्लोर करने पे ही पता चलेगा। पार्टी में तुम लोग देख सकते हो कि गॉफिन यहाँ पर फेंट हो रखा है, मुझे नहीं पता कि ये फैन कैसे हुआ। और यहाँ पर एक्सप्लोर करते करते एक और क्यों मुझे मिल चुका है। भाई साहब कितने ही क्यों है यहाँ पर। और ये देख रहे हो तुम लोग, ब्रदर्स ऑफ the tunnel के बंदे हैं। और भाई सच बता रहा हूँ, इनसे पंगा नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि पिछले टाइम इन्होंने मुझे जला के राख कर दिया था। तो अभी हम लोग इसके अंदर चले जाते हैं। और हाँ, ये तो बॉस वाला डंजन है, मुझे ये पता चल रहा है देख के ही। तो let's go, इसके अंदर कौन सा बॉस हम लोगों को देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पर भाई ब्लेज माउंट 49 लेवल का है। क्या हम लोगों को इसके साथ में फाइट करना चाहिए? वैसे इसकी हेल्थ ना बहुत ज्यादा कम है, 3800 का हेल्थ है। और ये फायर टाइप का पाल है। भाई कसम से बता रहा हूँ, बड़ा ही खतरनाक लग रहा है, ये तो मॉन्स्टर जैसा लग रहा है। तो इसके ऊपर मैंने भेज दिया अपने सुजाकू को। सुजाकू मेरे भाई अपना कमाल जरूर से दिखलाना। वाओ, ये तो पीछे ही आ पड़ा है भाई, उसको मारने का है, डरने का नहीं है उससे। यार ये तो मारने का नाम ही नहीं ले रहा है। पैन किंग को भेजता हूं मैं। पैन किंग भाई तू कम से कम अपना कमाल दिखला दे। जाते ही यहाँ पर तो पैन किंग मारने लगा, लेकिन ये क्या सिर्फ 23 का डैमेज दे रहा है ये, और एक एक का ही स्पैमिंग डैमेज दे रहा है ये। मुझे ऐसा लगता है कि इसको मारना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। और ये तो आग का गोला छोड़ दिया, और इसी के साथ में पैन किंग तो डेंजर पे आ चुका है। भाई कसम से बता रहा हूं, मुझे भी इसको मारना पड़ेगा साथ साथ में, नहीं तो मेरा पैन किंग मर सकता है। यहाँ पर मैंने अजुरोबे के भेज दिया है, और क्या अजुरोबे इसको मार पाएगा? ये तो मुंह छुपा के बैठ गई है। क्या बावली पूछा ये। भाई मैं सच बता रहा हूँ, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं मरने वाला हूँ। I guess इसका हेल्थ इतना कम है, लेकिन हम लोग इसको नहीं मार पा रहे हैं। यार ये तो शेर जैसा दिख रहा है, और ये रहा ना फैंगलोप। जे बात मेरे भाई, फैंगलोप अपना ऐसा ही कमाल दिखलाते रहा ना, तो जल्दी हम लोग इसको कैच कर लेंगे। भाई सच बता रहा हूँ कितना कूल है यार, ओए होए गजब। 121 का डैमेज दे रहा है फैंगलोप यार, ये तो बड़ा अच्छा लगा मेरे को। और यहाँ पर मैं सुजाकू को भेजता हूँ, क्या सुजाकू अपना कमाल दिखलाएगा? मेरे भाई इसको मार क्यों नहीं रहा है? ये उससे डरता है, कुछ ऐसा है क्या? नहीं नहीं, इसके ऊपर भी हमला करना स्टार्ट कर दे, लेकिन सिर्फ 56 का डैमेज दे रहा है। मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी अपने सुजाकू से, सच्ची बता रहा हूँ। और इसको तो लग भी नहीं रहा है, मैं तो उसको गोली मार रहा हूँ बट उसको लग ही नहीं रहा है। बट मुझे ऐसा लगता है कि फैंगलोप को ही बुलाना पड़ेगा, कि वही बहुत ज्यादा अच्छा अटैक कर रहा है। ये देखो 65 और I guess 70 का डैमेज दिया इसने। तो यहाँ पर से जल्दी जल्दी से मैंने इसके ऊपर अटैक करना भी स्टार्ट कर दिया है। और ये तो अपने मुंह से ऐसे फव्वारे निकालता है ना यार आग के, भाई साहब खतरनाक है ये तो।
और यहाँ पर नहीं, मैं मर सकता हूँ क्योंकि तन बदन पे मेरे आग लग चुकी है। यार मैं ऐसा डॉज क्यों नहीं कर पाया? तुम लोग देख सकते हो मेरा शील्ड जो वो क्रैक हो चुका है और 97 सिर्फ हेल्थ हो चुका है इसका। अभी भी 3% कैप्चर रेट दिखला रहा है। भाई सच बता रहा हूँ ये बहुत ज्यादा खतरनाक है, ये तो कैच होने का नाम ही नहीं ले रहा है। हम लोगों ने कैप्चर पावर भी इंक्रीज किया हुआ है, उसके बाद भी इसको हम कैच नहीं कर पा रहे हैं। और इसी के साथ में ब्लेज माउंट को भी हम लोगों ने कैच कर लिया, वो भी 49 लेवल का। भाई ये सबसे ज्यादा खतरनाक लेवल का है मेरे पास में पाल हो चुका है। गाइस यार ये तो एरिया बड़ा ही खतरनाक है, ये लावा वाला एरिया है ना, तो मैं तुम लोग को बोला ही था ना कि और भी ज्यादा खतरनाक खतरनाक पास हम लोग को देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पर मैंने लावा वाले एरिया पे आ चुका हूँ, तो यहाँ पर मुझे एक ह्यूज स्कॉर्चिंग एग मिला, तो इसको भी मैंने चोरी कर लिया। तो गेमर्स यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि एक और केव हम लोग को मिल चुका है, लेकिन ये तो पूरा का पूरा लावा पे है, तो जल्दी जल्दी से मैं यहाँ पर चले जाता हूँ। ये डंजन तो और भी ज्यादा खतरनाक है, तुम लोग देख सकते हो चारों तरफ लावा ही लावा है इस डंजन पे भी। और इस डंजन में तो राइनो हाउंड बॉस है जो कि 39 लेवल का है, तो इसके ऊपर मैंने जल्दी जल्दी से हमला करना स्टार्ट करवा दिया है। पेन किंग को यहाँ पर मैंने निकाल दिया अटैक करवाने के लिए। और यहाँ पर राइनो हॉर्न का बहुत ज्यादा हेल्थ कम हो चुका है, तो यहाँ पर मैंने पोके बॉल फेंक दिया इसके ऊपर, बट इस बार ये कैच नहीं हुआ, लेकिन ये जल्दी ही कैच हो जाएगा। इस बार भी ये कैच नहीं हुआ और फाइनली यहाँ पर इसको भी हम लोगों ने कैच कर लिया। यहाँ पर एक और डंजन मिल जाता है जहाँ पे एक्सप्लोर करते करते हमें डिक ट्वाइस दिखाई देता है 39 लेवल का, तो इसके ऊपर भी मैंने अटैक करना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर इस डिक ट्वाइस की हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो चुकी है, तो यहाँ पर मैंने पोके बॉल फेंक दिया इसके ऊपर और एक डिक ट्वाइस को भी हम लोगों ने कैच कर लिया। और यहाँ पर एक्सप्लोर करते करते हम लोगों को बॉस ट्रेनर का टावर दिख चुका है, जिसको हम लोगों ने अनलॉक कर लिया। और इस लावा माउंटेन में इतने सारे केव है ना, और वहां पर तुम लोग देख सकते हो ये किसका स्टैचू है, मेरे को तो पता है, बट तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना कि ये किसका स्टैचू है। और यहाँ पर मुझे एक केव दिखाई दिया, बट यहाँ पर भी मुझे एक केव दिखाई दिया। क्या बात कर रहे हो यार, एक साथ में दो दो केव यहाँ पर हम लोग को दिखाई दे रहा है। तो पहले तो I guess ये केव नहीं है, मेरे को जाके यहाँ पे देखना चाहिए, हो सकता है कि यहाँ पर हम लोगों को कुछ खजाना भी मिल सकता है।
और मेरे भाई ये तो बॉस का केव है, एस टी गोन 48 लेवल का, इसका हेल्थ सिर्फ और सिर्फ 3500 है। इसको तो हम लोग जरूर से कैच कर सकते हैं, लेकिन इसका हेल्थ कम है, लेकिन ये नहीं है कि यार ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने वाला है। मुझे तो डर लग रहा है। रुको रुको रुको, ये डार्क टाइप का पोकेमॉन है और इसके लिए यार वाटर टाइप का पोकेमॉन उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करने वाला है। लेकिन फैंगलोप को हम लोग भेज सकते हैं उसके साथ में फाइट करने के लिए। फैंगलोप मेरे भाई, नहीं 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 नहीं, प्लीज एस्टोगोन मेरे पास मत आ, जाके फैंगलोप को मार। और फैंगलोप इफेक्ट अच्छा कर रहा है यार, तुम लोग देख सकते हो तुम लोग। अरे यार लेकिन ये तो मुझे ही मारने दौड़ रही है, ये बावली पूछ हो गई है क्या? मैं तो मरना बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा, सच बता रहा हूँ। ये तो दीवार के आर पार अपना ड्रैगन बॉल फेंक रही है। ओ my God, मेरे तन बदन पे तो इसने आग ही लगा दिया है। तुम लोग देख सकते हो कि इसका आग जो बुझने का तो नाम ही नहीं ले रहा है। बट ये जैसे ही मैं आता हूँ ये मेरे को मारने के लिए भिड़ जाता है। अब मैं इसका क्या करूं? बट फैंगलोप ने तो पूरा आधा हेल्थ कम कर दिया यार, 800 हेल्थ, क्या बात है यार। फैंगलोप तो ओपी हो जाना चाहिए गाइस कमेंट बॉक्स पे। ये देखो ना, ये तो दीवार के आर पार इसकी एबिलिटी इतनी खतरनाक है ना एस्टोगॉन की, ये दीवार के आर पार मुझे मार रहा है। तो इसके ऊपर मैंने एक लेजेंडरी बॉल अपना फेंक दिया है और 26% बट ये कैच हो सकता है, इतना तो मुझे भी समझ में आ रहा है। क्या बात है यार, लेट्स गो गेम। व्हाट यार, मेरे साथ में ऐसा क्या हो रहा है? तुम लोग देख रहे हो ये ग्लिच हो गया। वाओ, मतलब भाई मेरे को नहीं समझ में आ रहा यार, ये मेरे साथ में ही ऐसा क्यों हो रहा है भाई? उसका सर दिख रहा है, कोई बात नहीं, प्लीज इस बार ये कैच हो जाए, नहीं तो पूरा पूरा ग्लिच हो जाएगा। और इसी के साथ में यहाँ पर हम लोगों ने इसको कैच कर लिया है। पता नहीं यार आज मेरे साथ में क्या हो रहा है। एक तो फ्रोस्टेलियन अपने आप मर गई और, और यहाँ पर भी एस्ट्रोगोन मरते मरते बचा, इसको भी मैं कैच नहीं कर पाता। और यहाँ पर मैं आ चुका हूँ एक और केव को एक्सप्लोर करने के लिए। और यहाँ पर मैं क्या देखता हूँ कि नया पाल दिख रहा है मुझे, फडलर नाम का। ये तो अपने आप ही मर गया, वेरी नाइस। इसको पकड़ने से पहले ये जल के राख हो गया। ये केव को तो एक्सप्लोर करने का कोई भी फायदा नहीं हुआ मुझे। तो गेमर्स ये स्टैचू तो बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है, तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना कि ये स्टैचू तुम लोगों को कैसा लग रहा है। भाई मुझे तो बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है ये। और वहां पर तुम लोग देख सकते हो कि दूर में एक और अलग से आइलैंड दिखाई दे रहा है, वहां पर तो मुझे बिल्कुल जाना है, क्योंकि मेरे को पता है कि ऐसी जगह में तो हमेशा कुछ ना कुछ खास पाल यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, मतलब कि लेजेंडरी पाल। तो गेमर्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि क्या नज़ारे कितने ही खूबसूरत है यार यहाँ पर के। और यहाँ पर हमारा सुजाकू यार आया ही नहीं मेरे को पिटंगी चढ़ाने के लिए, अभी मैं मर ही जाता।
तुम लोग देख सकते हो मेरा स्टेमिना भी खत्म हो चुका है। एंड यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो यार कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये देखो अंडा यहाँ पे कौन दे के चला गया, भाई सच बता रहा हूँ यार, ये अंडे को तो वैसे स्कॉर्चिंग है, मैं नहीं उठाने वाला, वैसे भी मेरा इन्वेंट्री फुल हो चुका है। एंड यहाँ पर मैं फास्ट ट्रेवल भी अनलॉक कर लेता हूँ। और यहाँ पर मैं ये वाले आइलैंड पे आ चुका हूँ। और मेरे भाई यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो यार ये तो योरमन टाइड है, लेकिन ये योरमन टाइड इग्निस है जो कि साइनी है। भाई मैं बोला था ना आप लोगों को कि भाई मैं मैं तो सच में लकी हूँ यार, मुझे योरमन टाइड इग्निस मिला, वो भी साइनी पाल है ये, और उसके साथ में ये 50 लेवल का भी है। इसको तो मैं जरूर से पकड़ने वाला हूँ। वहां पे एक और इग्निस है भाई, ये शाइनी नहीं है लेकिन ये डिस्पॉन हो जाए उससे अच्छा मैं इसके ऊपर ना अटैक करना स्टार्ट कर देता हूँ, नहीं तो ये डिस्पॉन हो जाएगी तो बहुत बड़ा दिक्कत होने वाला है मेरे साथ में। भाई क्या बात है, दो दो योरमन टाइड इग्निस मिल चुका है मेरे को। भाई साहब क्या बात है भाई, मैं तो सच में बहुत ज्यादा खुश हूँ यार। योरमन टाइड का तो हेल्थ ही नहीं जा रहा, तुम लोग देख सकते हो। सुजाकू की तो भाई ऐसी तैसी कर दी इसने। मैं सच बता रहा हूं, मुझे तो बच बच के रहना पड़ेगा, नहीं तो ये मेरे को मार डालेगा। अगर मैं इसके चपेटे में आ गया ना आग के तो मैं तो मर जाऊंगा। सुजाकू तो उसको सिर्फ एक एक का स्पैमिंग डैमेज दे रहा है, इसको मारने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। यहाँ पर मैंने फैंगलोप को निकाल दिया इसके ऊपर अटैक करने के लिए, लेकिन फैंगलोप भी इसके ऊपर अटैक नहीं कर पा रहा है अच्छे से। बट 273 मेरे ख्याल से अच्छा डैमेज दे रहा है ये, क्योंकि ये साइनी पाल है ना यार, तो साइनी पाल को मारना उतना आसान नहीं होता है जितना कि नॉर्मल वाले पाल को मारना आसान होता है। ये तो मेरे ही पीछे पड़ चुकी है, ये मेरे को कहीं मार ना दे, ये तो दिक्कत हो जाएगा। और ये तो बिजली के झटके भी मार रही है, तुम लोग देख सकते हो यार। और ये तो फैंगलोप को आग भी लगा चुकी है, बट फैंगलोप यहाँ पे ग्लिच हो चुका है, तो मैंने इसको वापस से इसको भेज दिया मारने के लिए। और ये तो आग का गोला लगा लगा के फैंगलोप को डेंजर पे डाल चुकी है। मैं सुजाकू को यहाँ पर भेज देता हूँ फाइट करने के लिए। यहाँ पर योरमन टाइट का हेल्थ तो वैसे हाफ हो चुका है, इसकी हेल्थ वैसे बहुत ज्यादा कम हो चुकी है, तो इसके ऊपर मैंने अल्ट्रा बॉल फेंक दिया। 8% कैप्चर रेट है, बट यहाँ पर ये कैच नहीं हुआ। मुझे लगता है कि इसके ऊपर मैं लेजेंडरी बॉल फेंकना चाहिए। ये तो भागने के फिराक में है। अरे रुक जा यार, वो मरना नहीं चाहिए। तो इसके ऊपर मैंने लेजेंडरी बॉल फेंक दिया और I guess इसको मैं लेजेंडरी बॉल से कैच नहीं कर पाया। वेरी नाइस, बट इसको मैं कैच तो करके रहूंगा ही रहूंगा।
क्योंकि अगर ये 50% लेट्स गो गाइस, इसको फाइनली हम लोगों ने कैच कर लिया है। और ये देखो, ये देखो, इस बावली पूंछ को देख लो, ये मेरे ऊपर अटैक कर रही है। इसको लगता है कि ये मेरे को मार पाएगी। <laughs> सुजाको को जैसे ही भेजा तो ये उछल के उस तरफ चला गया। देखो डर के मारे ये उछल कूद कर रहा है, समझ रहे हो ना तुम लोग। ये देखो इसको कितना ज्यादा डैमेज कर रहा है सुजाकू, बट सैनी वाले योरमनटाइट को सिर्फ एक का डैमेज दे पा रहा था वो। अब तुम लोग देख सकते हो यहाँ पर से कि साइनी वाले पोकेमोन कितने ज्यादा खतरनाक होते हैं। और ये तो ग्लिच हो गई, क्या बात कर रहे हो, इसको ग्लिच होने नहीं दे सकता मैं। तो इसके ऊपर मैंने अल्ट्रा, और ये तो धरती के अंदर ही घुस चुकी है। यार सच बता रहा हूँ यार, ये तो ग्लिच हो गया, इसको भी मेरे को कैच करना था बट ये ग्लिच हो चुका है। अब मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूँ। शाइनी पोकेमोन मिल चुका है। एक तो वो ड्रैगन है और दूसरी बात वो फायर पोकेमोन है। तो भाई साहब अब हम लोग शायद इजी तरीके से, और वहां पर एक और योरमनटाइड इग्निस है, फ्रोस्टिलियन को अब हम लोग इसी तरीके से पकड़ सकते हैं क्योंकि ये और भी ज्यादा बवाल मचाने वाला है, मैं सच बता रहा हूँ। और यहाँ पर मैं स्पॉटेड भी हो चुका हूँ। अरे यार ये लोग भी अब मेरा पीछा करेंगे, ये बस नहीं होना था क्योंकि ये मेरे पीछे पड़ जाएंगे और ये मेरे बेस तक भी पहुंच जाएंगे, इनका क्या भरोसा। बट फाइनली अभी हम लोगों ने इसको कैच कर लिया है और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पर पीडीआईएफ के बंदे बहुत ज़्यादा खतरनाक फायर करते हैं। मैं सच्ची बता रहा हूँ। ये देखो कैसे कैसे मार रहे हैं मुझे। मैं इनसे भिड़ना बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ क्योंकि ये मर जाएंगे। तुम लोग को पता है कि मैं बहुत ज़्यादा ओपी हूँ, को, को, कोई नहीं बोलेगा कि वो बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं, ठीक है। तुम्हारा भाई इस जंगल का राजा है, समझ रहे हो ना तुम लोग, तो मैं किसी को भी मार सकता हूँ।
अच्छा ठीक है।
और गेमर्स तुम लोग नीचे में देख सकते हो मुझे कुछ नए पाल्स दिखाई दे रहे हैं, तो नीचे जाके ही मुझे पता चलेगा कि ये कौन से पाल है और ये कौन सा पाल है। अरे यार ये तो बकरा है जिसको मैं बिल्कुल भी नहीं पकड़ना चाहूंगा। ये तो वैनफ्रम है और ये लड़ रहे हैं पीडीआईएफ वाले के बंदे के साथ में। अरे लड़ो लड़ो लड़ो, मैं तो दखल अंदाजी नहीं करने वाला हूँ, तुम लोग लड़ो उसके साथ में। और गेमर्स तुम लोग देख सकते हो यार इतने सारे हड्डी के ढांचे पड़े हुए ना, तुम लोग देख सकते हो भाई खतरनाक। मैं सच बता रहा हूँ कि ये पाल है कि ये डायनासोर है यार। और यहाँ पे नीचे में कोई तो मुझे अलग सा दिखाई दे रहा है, ब्लेज आउल। अच्छा ब्लेज आउल है ये, बट जो हम लोगों ने पहले पकड़ा था वो ब्लेज आउल नॉक था, ये ब्लेज आउल है ओनली। तो यार इसको तो मैं पकड़ने वाला हूँ। और ये फायर टाइप का पोकेमोन है भाई साहब। तुम लोग देख सकते हो कि एक अटैक में ही इसने मार डाला है। और यहाँ पर मैंने अल्ट्रा स्पेयर क्यों फेंक दिया, नहीं यार इसको मैंने काहे वेस्ट कर दिया पता नहीं, बट ये 36 लेवल का था इसलिए एक बार पे ही यहाँ पर ये कैच हो गया है। मतलब अल्ट्रा बॉल बहुत ज्यादा पावरफुल है, तुम लोग देख सकते हो, एक बार पे इसने कैच कर लिया। और यहाँ पर एक और नया पाल मुझे दिख चुका है, गॉबफिन इग्निस। ये फायर वाला पाल है। मैं बोला था ना यहाँ पर जितने भी पाल्स हम लोग को दिखेंगे ना, ये सब के सब फायर वाले ही पाल्स रहेंगे। और एक एक अटैक में ही मेरा सुसाकू यार सबकी हेल्थ को देख रहे हो कैसे कम कर रहा है। उसको तो मार ही डाला इसने। अरे नहीं यार मारना नहीं था इसको, मेरे को पकड़ना है क्योंकि रेड बॉल फेंक दिया इसके ऊपर मैंने।
और I guess इसको मैं कैच कर लूंगा एक बार पे ही। लेट्स गो गेमर्स, इसको भी हम लोगों ने कैच कर लिया। और ये देखो पीडीआई, नहीं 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 नहीं, मुझे जलना तो बिल्कुल भी नहीं है इनसे भाई, सच बता रहा हूँ। ये जहां भी देखेंगे ना मारने के लिए दौड़ पड़ते मुझे। भाई ये इलाका सच में थोड़ा डरावना सा तो लग रहा है, बड़ा अजीब सा लग रहा है, चारों तरफ कंकाल ही कंकाल। और यहाँ पर ये वैनब्रम है यार, मुझे वैनब्रम को नहीं पकड़ना है, रैग्नो हॉक यार भाई सच बता, ये कितने लेवल का है? 37 लेवल का है। वैसे सुसाकू इनको मार सकता है, तो सुसाकू भाई इनको मार दे जल्दी से, और उसके बाद मैं इनको फिर कैच करूंगा। और ये तो मेरे पे ही हमला करना स्टार्ट कर दिए हैं। ये तो पूरा रैग्नो हॉक का इलाका है, ऊपर की तरफ देखो रैग्नो हॉक ही रैग्नो हॉक दिख रहा है मुझे। सुसाकू उनको मार क्यों नहीं रहा, मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। सुसाकू मेरे भाई मेरी मदद कर, ये तो मदद करने का नाम ही नहीं ले रहा है, ये तो मार ही नहीं पा रहा है इनको, पता नहीं क्यों। यहाँ पर मैंने पैन किंग को भेज दिया फाइट करने के लिए, बट पैन किंग को तो यार भवंडर ही उड़ा के ले गया। और I guess मैं इसको कैच कर सकता हूँ। व्हाट, 1.79% नहीं पकड़ पा रहा हूँ इनको मैं। इसको I guess मैं पकड़ सकता हूँ। ओके लेट्स गो। इनका हेल्थ कम नहीं था ना, इसलिए मैं इसको पकड़ नहीं पा रहा था। इसका हेल्थ कम करना पड़ेगा एंड इसको भी फिर हम लोग पकड़ सकते हैं। यार ये तो मेरे पे ही अटैक कर रहे हैं, बट इनका अटैक उतना ज्यादा इफेक्ट नहीं कर रहा है मुझ पर, क्योंकि मेरे पास में आर्मर जो अच्छा वाला है। और इसको भी I guess मैं कैच कर सकता हूँ। अब बारी है इस तीसरे रैग्नो हॉक को पकड़ने की। Let's go gamers, I guess इसको भी हम लोग कैच कर लेंगे ना, बिल्कुल भी नहीं। हाँ भाई इसके ऊपर दूसरा पोके बॉल भी फेंक दिया, लेकिन मेरे तन बदन पे आग लग चुकी है। वेरी नाइस। और इसी के साथ में हमारा लेवल अप भी हो चुका है, 47 लेवल का हम लोग हो चुके हैं। क्या बात है गेमर्स। यहाँ पे वैनब्रम क्यों आ रहा है मुझे मारने के लिए? इसको क्या मार खाना है? ठीक है कोई बात नहीं, मैं तेरे को मार के ही रहूंगा। और यहाँ पर बिजली के झटके देते हुए हमारा फैंगलॉप, इसी के साथ में इसको भी हम लोगों ने मार दिया। और इसी के साथ में I guess ये तो यार कैच होने का नाम ही नहीं लेते पोकेबॉल पे, ये लोग हमेशा मेरा पोकेबॉल वेस्ट करवाते हैं। और I guess मुझे ऐसा लगता है कि मुझे यहाँ से चला जाना चाहिए, नहीं तो ये लोग मुझे जला जला के राख कर देंगे। और यहाँ पर मुझे एक खतरनाक, ये palworld का सबसे खतरनाक पाल है, इसकी स्पीड तुम लोग देख सकते हो यार, खतरनाक जेट ड्रैगन। भाई सच में बता रहा हूँ, इसको मुझे पकड़ना है, बट क्या मैं इसको अभी पकड़ सकता हूँ? और ड्रैगन टाइप के पोकेमोन से मुझे फाइट करने के लिए मुझे आइस टाइप के पोकेमोन की जरूरत पड़ने वाली है, लेकिन अभी मेरे पास मेरे पार्टी में कोई भी आइस टाइप का पोकेमोन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पेन किंग बस है जो आइस टाइप का पोकेमोन है। मैं तो फाइट करने के लिए तैयार हूँ। इसका हेल्थ जो है वो टेन थाउजेंड का है, तो इसके ऊपर मैं अटैक करना स्टार्ट कर देता हूँ। बट मैं तो सिर्फ थर्टी का डैमेज दे रहा हूँ और सुसाकू तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वन का स्पैमिंग डैमेज दे रहा है। अरे नहीं यार, वैसे हम लोग जेट्रागॉन को I guess पकड़ सकते हैं, मुझे ऐसा तो लग रहा है। नहीं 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 नहीं, यहाँ पर मैं जलते जलते बचा। बट यार ये तो बड़ा अजीब सा और खतरनाक अटैक कर रहा है मेरे ऊपर। मैं तो बिल्कुल भी नहीं मरना चाहता और, और मैं इसके खतरनाक अटैक से बच तो गया हूं। और यहाँ पर तो ये मेरे तन बदन पे आग भी लगा चुका है। अरे नहीं यार, मुझे मरना तो बिल्कुल भी नहीं है। बट मुझे ऐसा लगता है कि इसका अटैक, सच बता रहा हूँ, बहुत ही ज्यादा खतरनाक है ये जेट्रागॉन। तो इतना तो मुझे पता है कि यार ये palworld का सबसे खतरनाक और सबसे लेजेंडरी पोकेमॉन है, तो ऑफ कोर्स ये बहुत ज्यादा खतरनाक तो होगा ही ना। और ये देखो कितनी चुटकियों में मेरे पास में आ जाता है यार, इसकी स्पीड बहुत ज्यादा खतरनाक है। और यहाँ पर मैंने पेन किंग को भेज दिया इसको मारने के लिए, बट क्या पेन किंग अपना कमाल दिखा पाएगा? मैं तो बच गया, मैं तो बच गया। लिटरली इसका तीनों अटैक मैंने डॉज कर दिया है। यहाँ पर तो सिर्फ और सिर्फ हम लोगों ने सिर्फ वन थाउजेंड इसका हेल्थ कम किया है। यार सच्ची बता रहा हूँ, ये बहुत ज्यादा खतरनाक है। और यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि मेरे तन बदन पे इसने आग लगा दिया है। यार मैं मरने वाला हूँ। इसका आग जो रहता है ना बहुत ज्यादा खतरनाक होता है और इसी के साथ में यहाँ पर मैं मर चुका हूँ। अरे नहीं यार, हम लोग इसको मार सकते हैं, लेकिन और भी ज्यादा अच्छे स्ट्रेटेजी मेरे को बनानी पड़ेगी इस, इसको कैच करने के लिए। सो गेमर्स, जितने भी नए पाल्स हम लोगों ने पकड़े ना, उनका सैडल यहाँ पर मैंने अनलॉक कर दिया है और सैडल बनवाने के लिए रख दिया है। और तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा लेवल 47 हो चुका है, तो एस्टिगोन और शैडो भी का भी सैडल हम लोग बनवा सकते हैं। अब यहाँ पर सभी पाल्स का जल्दी जल्दी से मैंने सैडल बनाना स्टार्ट कर चुका है। उसी के साथ में यहाँ पर रात भी हो चुका है। अब यहाँ पर पूरे पाल्स का सैडल बन चुका है, लेकिन उसके साथ में तुम लोग देख सकते हो कि मेरे पूरे पाल्स यहाँ पर सो चुके हैं। इन्हें कभी मैं सोते हुए नहीं देखता था, बट यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि अनुबिस कैसा सो रहा है। ये ऐसा लग रहा है कि बैठा हुआ है और ये सो गया है। बट सच बता रहा हूँ यार, ये सोते हुए कितने क्यूट लगते हैं। लेकिन ये देखो, ये तो हवे पे ही ऐसा लग रहा है ये मंतर मंतर से फूक रही है। तुम लोग देख सकते हो यार, एकदम से हवा में उठते हुए मेडिटेशन कर रही है सोते सोते। बट यहाँ पर अभी मैं अपने बेस पे चला जाता हूँ और मैं भी सो जाता हूँ। सो गेमर्स, यहाँ पर अभी सुबह हो चुके हैं और यहाँ पर तुम लोग मेरी पार्टी जो है वो तुम लोग चेकआउट कर सकते हो। योरमन टाइड इग्निस, अपना प्यारा बकरा सुजाकू, ब्लेज माउंट एंड फ्लेरिस। तुम लोग समझ गए होंगे कि मैं क्या करने जाने वाला हूँ। जितने भी पाल्स मैंने रखे हुए हैं सभी के सभी फायर पाल्स है। और अभी मैं जाने वाला हूँ फ्रोस्टेलियन को कैच करने के लिए। देखते हैं कि क्या ये पाल कमाल दिखला पाएंगे। सो गेमर्स, यहाँ पर मैं आ चुका हूँ फाइनली फ्रोस्टेलियन के इलाके में और वो रहा फ्रोस्टेलियन।
और मेरे भाई योरमन टाइड और ब्लेज माउंट के ऊपर मुझे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है, क्योंकि वो इजीली तरीके से I guess मार सकते हैं इसको। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यार देखो फ्रोस्टेलियन एक लेजेंडरी पोकेमॉन है, मतलब कि बहुत ज़्यादा लेजेंडरी, तुम लोग समझ सकते हो। तो मैं एकदम से नहीं बोलूंगा कि योरमन टाइड इग्निस जो वो कमाल दिखला पाएगा, लेकिन यार कोशिश करने में क्या जाता है। यहाँ पर मैंने योरमन टाइड इग्निस को भेज दिया, लेकिन ये क्या, ये तो वापस आ रहा है डर के। भाई आग का गोला वैसे इसने तो आते ही फेंक दिया है, बट ये क्या, ये भी एक एक का ही डैमेज कर रहा है इसको। बट फ्रोस्टेलियन को देख सकते हो तुम लोग, आग लग चुका है है उसी के साथ में उसकी हेल्थ 1000 कम हो चुकी है, लेकिन इसने मेरे को फ्रीज कर दिया। बट कुछ भी बोलो यार, हमारा योरमन टाइड इग्निस तो बड़ा तगड़ा ही डैमेज कर रहा है, तुम लोग देख सकते हो। वेरी नाइस, योरमन टाइड इग्निस की जय हो यार। सच बता रहा हूँ गेमर्स, तुम लोग देख सकते हो कितना ही कमाल का है हमारा योरमन टाइड इग्निस। यार फ्रोस्टेलियन को आग जला रहा है, तुम लोग देख सकते हो, और इसको आग जल रहा है, इसका मतलब हमारा काम तो इजी हो चुका है। और यहाँ पर अभी हम लोग ब्लेज माउंट को भी बाहर निकालने वाले हैं, क्योंकि उसकी भी ताकत मेरे को देखनी है। और यहाँ पर इसके अटैक से मेरे को बच के रहना है, नहीं तो मैं मर सकता हूँ। डेंजर में आ चुका है योरमन टाइड इग्निस, तो यहाँ पर मैंने ब्लेज माउंट को निकाल दिया है। ब्लेज माउंट क्या अपना कमाल दिखला पाएगा? और भाई ब्लेज माउंट भी तगड़ा अटैक कर रहा है, तुम लोग देख सकते हो। मेरे को तो अटैक करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, तुम लोग देख सकते हो इसकी हेल्थ 9000 हो चुकी है। और हाँ, ब्लेज माउंट के ऊपर मैं चढ़ भी सकता हूँ, लेकिन मैं इसके ऊपर नहीं चढ़ रहा हूँ, क्योंकि फ्रॉस्टेलियन का अटैक अगर मुझ पर हो गया ना तो मैं मर भी सकता हूँ, तो इसलिए मैं उसके ऊपर नहीं बैठ रहा हूँ। और मैं बच गया, यहाँ पे मैंने सही से डॉच किया। ये तो मुझे मार ही नहीं पा रहा है यार, ब्लेज माउंट ओपी यार। ब्लेज माउंट का हेल्थ थोड़ा कम हो चुका है, तो यहाँ पर मैंने योरमन टाइड इग्निस को वापस से भेज दिया इससे फाइट करने के लिए। बट फ्रोस्टेलियन कहाँ चला गया फिर से? व्हाट, फ्रोस्टेलियंस तो उस तरफ, मेरे को लगा कि फ्रोस्टेलियन फिर से डिस्पॉन हो जाएगा, बट ये तो अलग ही डर के मारे भाग रहा है। तुम लोग देख सकते हो कहाँ चला गया ये डर के मारे। बट आज तो मैं इसको कैच करके ही रहूंगा, और यहाँ पर से मुझे बच के रहना, मैं सच्ची बता रहा हूँ, अगर मैं मर गया ना तुम लोग समझ सकते हो कि क्या होने वाला है फिर। और इस गेम की सबसे गलत चीज मेरे को क्या लगी पता है, अगर मैं यहाँ पर मर जाऊंगा ना तो इसकी हेल्थ वापस से रिस्टोर हो जाएगी, तो ये थोड़ा दिक्कत वाला बात है इस गेम में। यही चीजें बस मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद आती इस गेम की। बट इस बार तो मैं इसको पकड़ के रहूंगा ही रहूंगा, कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं इसको पकड़ के ही रहूंगा। ये तो योरमन टाइट को मार ही नहीं रहा है, मेरे पीछे पड़ गया है ये तो। बट ये मुझे मारने की नाकाम कोशिश कर रहा है, ये मुझे मार ही नहीं पा रहा है। और योरमन टाइट तो उसको बिजली के झटके पे झटके दिए जा रहा है। अभी यहाँ पर मैंने सुजाकू को बाहर निकाल दिया है, क्योंकि सुजाकू को भी मौका मिलना चाहिए इसको मारने का। सुजाकू तो दो दो का स्पैमिंग डैमेज दे रहा है, कोई बात नहीं, सभी को मौका मिलना चाहिए। और तुम लोग देख सकते हो कि 7500 फ्रोस्टेलियन का हेल्थ हो चुका है। यार सुजाकू भी आज बहुत ज्यादा अच्छा अटैक कर रहा है, क्योंकि ये कॉन्फिडेंस में है ना, इसलिए इसके ऊपर ये अच्छा डैमेज कर रहा है। और एक अटैक में तुम लोग देख सकते हो मेरा शील्ड क्रैक हो चुका है। अभी मैं फ्लेरिस को निकाल लेता हूं बाहर इसके साथ में अटैक करने के लिए। बहुत ज्यादा अच्छा हो चुका है हमारे पाल्स की टीम। और यहाँ पर मैंने अपने बकरे को बाहर निकाल लिया इसके साथ में फाइट करने के लिए, लेकिन ये बार बार यहाँ से भाग रहा है। और यहाँ पर मैं फ्रीज हो चुका हूँ। यार इसका अटैक अब तो बहुत ज्यादा खतरनाक हो रहा है मेरे ऊपर। यार इसका अटैक अब तो बहुत ज्यादा खतरनाक हो रहा है मेरे ऊपर। मेरे को बच के रहना पड़ेगा इसके पास में। तुम लोग देख सकते हो यार, सच बता रहा हूँ, मेरे को ऐसा लग रहा है कि यार एक टाइम पे मैं मर ना जाऊं। प्लेस माउंट को मैंने निकाल दिया, बट इसके ऊपर अभी मैं चढ़ चुका हूँ। भाई साहब बड़ा ही मजा आ रहा है इसको डॉज करने में भी। मैं तो जंपिंग जपांग कर रहा हूँ, इसके ऊपर फायर बॉल जो अभी फेंकने वाला हूँ। और मैंने बहुत गलत इसके ऊपर फायर बॉल फेंका, मैं सच बताऊँ तो। अभी ड्रैगन ब्रीथ करने वाला हूँ, बट ये देखो, इसीलिए मैं इसके ऊपर चढ़ के अटैक नहीं कर रहा था, क्योंकि तुम लोग देख सकते हो कि मैं बहुत ज्यादा बेकार अटैक करवा रहा हूँ अपने पाल को। और 696 का डैमेज दिया यहाँ पर ब्लेज माउंट ने इसको। भाई कसम से बता रहा हूँ, योरमनटाइड इग्निस और ब्लेज माउंट तो बहुत ज्यादा ओपी है। और मेरे पाल के साथ साथ में इसके ऊपर मैंने भी स्टार्ट कर दिया अटैक करना। और यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि फ्रोस्टिलियन स्टक हो चुका है। भाई प्लीज डिस्पॉन बस मत होना, बट ये मेरे लिए अच्छी बात है अगर ये स्टक हो चुका है तो। यहाँ पर योरमनटाइड के ऊपर मैं चढ़ गया हूँ, बट उसके बाद भी ये अटैक करे जा रहा है मेरे ऊपर। बट मेरे भाई अब तो तू स्टक हो चुका है, तब तो मैं इसी तरीके से तुमको यहाँ पर स्टक करते हुए मार सकता हूँ। लेट्स गो गेमर्स। लेकिन योरमनटाइड इग्निस तो बहुत ज्यादा डेंजर पे जा चुका है। तो यहाँ पर मैंने अपने बकरे को निकाल दिया इसके साथ में फाइट करने के लिए। बट ये क्या यार, ये तो मार खाए जा रहा है, ये तो अटैक ही नहीं कर पा रहा है। लगता है ये उसको दिख ही नहीं रहा है, तो मेरे को ही इनको सबको अटैक करवाना पड़ेगा। तो ब्लेज माउंट को यहाँ पर मैंने निकाल दिया है और यहाँ पर मैंने इसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया है। और ये तो बाहर ही निकल गया। इसकी हेल्थ अभी 900 बाकी है, बट ये अचानक से निकल चुकी है। अरे यार इसको नहीं निकलना था, ये कितना अच्छा स्टक हो चुकी थी, तो इसको मैं इतना अच्छे से मार रहा था। बट अभी मैं इसके ऊपर से नीचे उतर जाता हूँ, क्योंकि अपने योरमनटाइड को अपने से ही फाइट करने दूंगा। गेमर्स यार सच बता रहा हूँ, क्या ही एडवांटेज था अभी मेरे लिए। <laughs> लेट्स गो यार। देखो इसी वजह से ना ये स्टक हो गया था, इसी वजह से इसकी हेल्थ इतनी ज्यादा कम कर दिया अपन ने जल्दी जल्दी। और हाँ एक चीज तुम लोगों को मैं बता दूं, जब इसके साथ मैंने शुरुआत में फाइट लिया था उस टाइम मैं फेंक रहा था अल्ट्रा बॉल, और मुझे लग रहा था कि मैं लेजेंडरी बॉल यहाँ पर फेंक रहा हूँ इसके ऊपर। यहाँ पर मैंने अपने पास को थोड़ा सा खाना खिला दिया है और मैं भी थोड़ा सा खाना खा लेता हूँ, लेकिन खाना खाते खाते मुझे सच बता रहा हूँ मरना नहीं है। 450 इसकी हेल्थ हो चुकी है। अभी इसके ऊपर मैं लेजेंडरी स्पेयर्स फेंकने वाला हूँ।
टेंशन मत लो, यहाँ पर मैं अल्ट्रा बॉल यूज नहीं करूंगा। देखो यहाँ पर लेजेंडरी स्पेयर और अल्ट्रा स्पेयर थोड़े से सिमिलर से दिखते हैं ना, इसलिए मैं धोखा में आ गया था उस टाइम। बट कोई बात नहीं, अभी तो मैं इसको पकड़ के रहूंगा। और सुजाकू को मैंने यहाँ पर बुला लिया ताकि इसको पूरा पूरा मारे ना। नहीं, ब्लेज माउंट को नहीं भेजना मेरे को, नहीं तो ये मार डालेगा उसको। यार मैं इसको तो जरूर से पकड़ने वाला हूँ, देख लेना तुम लोग, क्योंकि अभी से 21% है, मतलब कि इसके परसेंट बढ़ रहे हैं। लेट्स गो गेमर्स, इसी के साथ में हम लोगों ने लेजेंडरी से लेजेंडरी पाल फ्रोस्टेलियन को हम लोगों ने कैच कर लिया है। लेट्स गो गेमर्स, यार इस दिन का मैं कितने टाइम से इंतजार कर रहा था। अब जल्दी से हम लोग इसका देख लेते हैं सैडल की सैडल कौन से लेवल पे बनने वाला है। नहीं यार, इसका सैडल तो 48 लेवल पे बनेगा और मेरा लेवल तो 47 है। बट एक लेवल बस मेरे को अप करना है और उसके बाद हम लोग फ्रोस्टेलियन का सैडल भी क्राफ्ट कर सकते हैं। वैसे इसको क्राफ्ट करने के लिए ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, लेकिन 200 रिफाइंड इनगट चाहिए रहेगा। तो कोई बात नहीं, इसको हम लोग भी बनवाने चले जाएंगे घर पे। एंड उसके बाद तो आइस ऑर्गन मेरे पास में और पैलेडियम फ्रेगमेंट भी है मेरे पास में और लेदर तो है ही मेरे पास। तो गेमर सच बता रहा हूँ, इसके साथ में फाइट करके तो मजा ही आ गया। लेकिन अब हम लोग जेट्रागॉन के ऊपर भी फाइट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास में एक खतरनाक पाल आ चुका है फ्रोस्टेलियन। और जेट्रागॉन जो है वो ड्रैगन टाइप का पोकेमॉन है और ड्रैगन टाइप के पोकेमॉन से हम लोग लड़वा सकते हैं आइस टाइप के पोकेमॉन को, क्योंकि उनका इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है ड्रैगन वाले पोकेमॉन पे। सो मेरे भाई सबसे पहले तो मैं बेस चला जाता हूँ, क्योंकि वहां पर से फ्रोस्टेलियन को अपने पार्टी में ऐड जो करना है। और यहाँ पर मैंने फ्रोस्टेलियन को अपने पार्टी पे ऐड करवा दिया है। और लुक एट दैट मेरे भाई, तुम लोग देख सकते हो यार कितना ज्यादा बड़ा है और कितना ज्यादा खूबसूरत लग रहा है ये। अभी हम लोगों को इसका अटैक भी देखना है कि कौन कौन सा ये अटैक करने वाला है। और यहाँ पर मैं मेमोरस को ढूंढ रहा हूँ फाइट करवाने के लिए, लेकिन वो तो दिख ही नहीं रहा है। उसको लगता है कि पता चल गया है कि गेम बॉय उसको मारने वाला है। और ओके, यहाँ पर हम लोगों को मेमोरस दिख चुका है, 38 लेवल का है और 4300 का इसका हेल्थ है। अभी देखते हैं कि फ्रोस्टेलियन कितनी जल्दी उसको मार सकता है। तो मेरे भाई पहले तो जाओ उसको मार के आ। व्हाट, उसको freeze, oh my god gamers तुम लोग देख सकते हो इसकी हेल्थ। ओ my God भाई सच बता रहा हूँ 3000 हो गया इसका हेल्थ। फ्रोस्टेलियन तो ओपी है भाई, मेरे को पता था ये ओपी है और ओपी था और ओपी रहेगा। लेट्स गो गेमर्स, तुम लोग देख सकते हो, लेकिन उतना ज्यादा डैमेज नहीं कर रहा। मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार एक दो अटैक में मेमोरस को ये मार सकता है। ओके फ्रीज कर दिया इसने। यार मेरे को लड़ने की जरूरत नहीं है, मैं तो चुपचाप बैठ के पॉपकॉर्न खाते खाते इसका फाइट देख रहा हूँ। सच बता रहा हूँ, मेरे को तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही। थाउजेंड बस उसका हेल्थ हो चुका है मेमोरेस्ट का।
और फ्रोस्टेलियन तो ओपी अटैक कर रहा है इसके ऊपर। और इसको मेरे को कैच करना था। भाई तू अंदर आ जा, तू अंदर आ जा, इसको मार देगा तू। लेकिन मेमोरेस्टो मेरे ऊपर ही अटैक करना स्टार्ट कर दिया। और इस यहाँ पर मैंने हाइपर स्पेयर फेंक दिया इसके ऊपर। और इसी के साथ में इसको भी हम लोगों ने कैच कर लिया है। Let's go यार, क्या बात है। अब फाइनली मैं जा सकता हूँ जेट्रागोन के साथ में फाइट करने के लिए, एंड उसको भी आज हम लोग कैच करने वाले हैं। सो गेमर्स, यहाँ पर मैं जेट्रागोन के इलाके पे आ चुका हूँ और रैग्नाहॉक के ऊपर मैं उड़ रहा हूँ। भाई मैं सच बता रहा हूँ, रैग्नाहॉक बहुत ज्यादा स्पीड में उड़ता है। लेकिन आपके कमेंट से मुझे ये भी पता चला है कि जेट्रागोन सबसे ज्यादा खतरनाक ट्रैवलिंग करता है, मतलब कि उड़ता है। तो मेरे को तो उसको तो पकड़ना ही है, बट वो तो दिख भी नहीं रहा है। वो इस इलाके से भाग तो नहीं गया ना? नहीं तो यार बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगा उसको ढूंढने में। रेप्टायरो तो मुझे दिख चुका है, जो दिखना चाहिए वो तो दिख ही नहीं रहा है। और रेप्टायरो और रेप्टायरो पे ही फाइट हो चुका है यहाँ पर। तो लड़ो लड़ो, बढ़िया है, तुम लोग लड़ो एक दूसरे को, मार काट डालो। मेरे को कुछ नहीं करना तुम लोगों से, बस मेरे को यहाँ पे जेट्रागोन दिख जाए ना यार, मजा ही आ जाएगा। ये रहा वो जेट्रागोन। यार मुझे तो बहुत ज्यादा डर लगता है। इसका भी हेल्थ टेन थाउजेंड है और I guess हमारे फ्रॉस्टेलियन का भी हेल्थ टेन थाउजेंड है। तो लेट्स गो गेमर्स, यहाँ पर अभी मैं अपने फ्रॉस्टेलियन को निकालने वाला हूँ इससे फाइट करने के लिए। लेट्स गो फ्रॉस्टेलियन, मेरे भाई मेरे पास मत आओ, उसको जाके मार। जेट्रागोन तो मुझे देखते ही भाग गया ऐसा मुझे लग रहा है। तो सच्ची बता रहा हूँ, वो तो एक नंबर का डरपोक लग रहा है अब मुझे। यार अगर इसका हम लोग सैडल बना पाते ना तो अलग ही मजा आता। फ्रॉस्टेलियन के ऊपर बैठ के हम लोग सैर कर सकते। पूरा वो जेट्रागोन, मुझे डर लग रहा है, बट फ्रॉस्टेलियन मेरे भाई अपना कमाल दिखा दे। ग्यारह का डैमेज, सीरियसली मैंने इस दिन के लिए इसको पकड़ा है क्या? ओके ये तो अटैक ही नहीं कर रहा, I guess वो स्टक हो चुका है और ये मेरे को देख लिया, ये मेरे को मार डालेगा। 93 का वो स्पैमिंग डैमेज कर रहा है, बट मेरा फ्रॉस्टेलियन इतना कम डैमेज क्यों कर रहा है? इतनी देर से तो मेरे ऊपर इतने खतरनाक खतरनाक डैमेज कर रहा था, बट अभी तुम लोग देख सकते हो फ्रॉस्टेलियन इतना कम डैमेज कर रहा है। और ये जेट्रागोन तो मुझे ही मारने चला है। भाई भाई कसम से बता रहा हूँ, इस जेट्रागोन को तो मुझे मार के ही रहना। मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है ऐसे पाल्स पे, जो मेरे पाल्स को मारने के छोड़ मुझे ही मारने चले आते हैं। बट यहाँ पर जेट्रागोन का हेल्थ थोड़ा से तो कम हुआ है यार। ये जेट्रागोन है और I guess यहाँ का सबसे खतरनाक जो पाल है ना वो जेट्रागोन ही है। नहीं यार यहाँ पे फ्रोस्टेलियन का हेल्थ जा रहा है। मेरे को भी जल्दी जल्दी से इसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं तो फ्रोस्टेलियन को ये मार भी सकता है, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा।
यहाँ पर 8000 इसका हेल्थ हो चुका है। क्या बात है यार, फ्रोस्टेलियन तो ओपी है। अभी जितने भी पाल्स मैं कैच कर रहा हूँ ना, सबके सब ओपी है यार। फ्रोस्टेलियन ऐसे कैसे चलेगा, तो अच्छे से अटैक नहीं कर रहा है। और यहाँ पे डेंजर पे जा चुका है फ्रोस्टेलियन। ओ नहीं नहीं, फ्रोस्टेलियन मर कैसे सकता है वे? ओ my God, अरे नहीं, जेट्रागॉन इतना ज्यादा खतरनाक है भाई, कसम से। इसकी हेल्थ तो कम कर दिया हमारे फ्रोस्टेलियन को, बट एक झटके में फ्रोस्टेलियन को इसने फैन कर दिया। अरे नहीं यार, जो मैं नहीं चाहता था ये वही हो गया। मुझे ऐसा लगता है कि एक फ्रोस्टेलियन को और पकड़ना पड़ेगा मुझे, फ्रोस्टेलियन वाले इलाके में मुझे जाना पड़ेगा। और अगर फ्रोस्टेलियन और अगर स्पॉन होता ना तो उसको मैं जरूर से पकड़ूंगा, क्योंकि फ्रोस्टेलियन ही एक ऐसा पाल है जो जेट्रागोन को मार सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे घर चले जाना चाहिए और रिवाइव के लिए रख देना चाहिए अपने फ्रोस्टेलियन को। यार सच्ची बता रहा हूँ, ये जेट्रागॉन तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। मुझे ऐसा लगता था कि फ्रोस्टेलियन इसको मार सकता है, बट यहाँ पर तो फ्रोस्टेलियन खुद मौत के घाट चला गया है। बट कोई बात नहीं, ये चीज अच्छी है इस palworld पे कि हम लोग अपने फ्रेंड पाल को रिवाइव कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आ चुका अपने बेस पे और फ्रोस्टेलियन को यहाँ पर रिवाइव होने के लिए रख देता हूँ। और यहाँ पर मुझे एक गन भी क्राफ्ट करनी है, असॉल्ट राइफल, क्योंकि यार वो बहुत ज्यादा पावरफुल वेपन है। तो यहाँ पर मैंने असॉल्ट राइफल को क्राफ्ट करने के लिए मैंने रख दिया है। और तुम लोग देख सकते हो कि अनुबिस कितनी जल्दी इसको क्राफ्ट कर रहे हैं। और इसी के साथ में यहाँ पर गन जो है रेडी हो चुका है, तो इसको मैंने इक्विप कर लिया है। और तुम लोग देख सकते हो कि इसका अटैक जो है 320 का होने वाला है, मतलब कि हम लोग खतरनाक डैमेज करने वाले हैं। और यहाँ पर मैंने असॉल्ट राइफल एमओ को भी क्राफ्ट करने के लिए लगा दिया है। यहाँ पर मैं मैक्स 132 यहाँ पर क्राफ्ट कर सकता हूँ, तो यहाँ पर मैंने इतना क्राफ्ट करवा दिया है। लेकिन याद रखना असॉल्ट राइफल में बहुत ज्यादा एमओ की जरूरत पड़ती है। बट ये क्या, यहाँ पर तो मैंने 132 क्राफ्ट करवाया था, बट यहाँ पर तो 625 एमओ क्राफ्ट हो रहा है। ये I guess थोड़ा ग्लिच हो सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो इसको बनने देते हैं। और यहाँ पर मैंने एस्ट्रोगॉन को भी अपने पार्टी में ऐड कर लिया, क्योंकि इसका भी सैडल हम लोगों ने बनवाया है। और शैडो बिग को भी मैंने पार्टी पे ऐड कर लिया है। दोनों के ऊपर अभी हम लोग राइड करके देखने वाले हैं। तो लेट्स गो। सबसे पहली बात, एस्ट्रोगॉन को हम लोगों ने निकाल दिया है। भाई सच बता रहा हूँ, बट ये बहुत ज्यादा स्लो है मेरे ख्याल से। ये बहुत ज्यादा मोटा है ना, और ये भारी भी है, तो इसी वजह से I guess ये बहुत ज्यादा स्लो उड़ रहा है। बट I guess इसका अटैक बहुत ज्यादा खतरनाक हो सकता है। यहाँ पर मैं अटैक करके देखना चाहता हूँ क्लैरी के ऊपर, बट ये I guess एक बार में ही मर जाए। बारह हजार का डैमेज। मेरे को ऐसा लगता है कि जेट्रागॉन से फाइट करने के लिए हम लोग को एस्ट्रोगॉन को लेके जाना चाहिए। भाई सच बता रहा हूँ यार, ये तो बवाल कर देगा। डार्क लेजर तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है इसका, बट ये बहुत ज्यादा स्लो है, तो ट्रेवलिंग के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। अभी मैं शैडो बिग को भी बुलाने वाला हूँ। Let's go gamer. Shadow big के ऊपर हम लोग यहाँ पर, भाई ये तो उड़ता हुआ कौवा लग रहा है यार, और एक्चुअली पे ये कौवा है क्या?
नहीं कौवा तो नहीं है, इसका सर जो है वो कौवा का लग रहा है मुझे, और पीछे का जो शरीर है ना वो किसका है मुझे तो समझ में भी नहीं आ रहा है। बट यार ये इसका स्पीड बहुत ज्यादा तगड़ा है, बट क्या ये उड़ने में उड़ने में तो मुझे बहुत ज्यादा खास नहीं लग रहा है यार ये। बट मेरे ख्याल से जितना भी पास अभी हम लोगों ने कैप्चर किया ना उन सब में से सबसे ज्यादा स्पीड इसी का ही है, मुझे ऐसा लग रहा है। बट तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना कि सबसे ज्यादा जेट्रागॉन जेट्रागॉन को छोड़ के अभी तक से जितना भी पास मैंने पकड़े हुए हैं ना उनमें से सबसे अच्छा स्पीड किसका है, मुझे कमेंट करके तुम लोग जरूर से बताना। और वहां पर एक शाइनी पोकेमोन भी मुझे दिख चुका है, ये कौन है? कैटिवा। इसको तो मैं मारने वाला हूँ, मजा आएगा इसको मारने के लिए। और यहाँ पर मैंने नाइटमेयर बॉल अटैक कर दिया इसके ऊपर, बट मैंने तो गलत ही अटैक कर दिया इसके ऊपर। बट ये तो चुपचाप से सो रही है यार, मुझे बुरा लग रहा है इसको काड़ी करने में, लेकिन मैं तो इसको मार, भाई ये वाला अटैक बहुत तगड़ा है, कसम से बता रहा हूँ, एक अटैक में इसने मार दिया। जेट्रागॉन से फाइट करने के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि शैडो बीक को भी लेके जाना चाहिए। यार इसका अटैक मैं भूल कैसे सकता हूँ, ये सच में बहुत ज्यादा अच्छा अटैक करेगा। और स्पिरिट फ्लेम तो इसका मैंने अटैक ही नहीं किया है, तो इसके ऊपर अभी अटैक करके देखते हैं। व्हाट यार, इसका अटैक करना ना थोड़ा डिफिकल्ट है, देख रहे हो तुम लोग। जहाँ पे मैंने इसको अटैक करने के लिए बोला वहां पर तो बस इसने अटैक नहीं किया, फिर सब जगह इसने अटैक कर दिया है। तो गेमर्स यहाँ पर मैं अपने बेस पे वापस आ चुका हूँ और I guess यहाँ पे मेरा एमओ बन चुका है। यार यहाँ पर तो 260 एमओ बस बना हुआ है, वेरी नाइस, सबके सब सो पड़े हैं, बहुत अच्छा। बट ये एमओ मैं कलेक्ट कर लेता हूँ एंड मैं भी चला जाता हूँ अपने बेस पे सोने के लिए। सो गेमर्स यहाँ पर असॉल्ट राइफल एमओ तो क्राफ्ट हो चुका है, तो इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड यहाँ पर सबसे पहली बात मेरे को देखना है, और यहाँ पे लिखा हुआ है तुम लोग देख सकते हो कि assault rifle ammo into five, मतलब कि अगर एक मैं बनाऊंगा तो इसमें पांच बनेंगे। तो अभी मैं मैक्स कितना बना सकता हूँ, चार बना सकता हूँ। तो मेरे ख्याल से बीस बनने चाहिए यहाँ पर। यस बीस बन रहे हैं, तो इसके हिसाब से यार सही बना है। मेरे को लगा था कि यहाँ पर ग्लिच है इसलिए यहाँ पर बहुत सारे एमओ मेरे को मिल चुके हैं, ऐसा मेरे को लग रहा था, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और तुम लोग देख सकते हो कि 694 हमारे पास में असॉल्ट राइफल का एमओ आ चुका है। तो मेरे भाई अब तो और भी ज्यादा बवाल होने वाला है, और भी ज्यादा धमाका होने वाला है। सो गेमर्स इसी के साथ में palworld में हमारा 500 डेज कंप्लीट होता है। और अभी मुझे बहुत सारे अपग्रेड्स भी करने हैं, जैसे कि असॉल्ट राइफल को हम लोगों को लेजेंडरी असॉल्ट राइफल भी बनाना है, तो उसके लिए भी हम लोगों को बहुत सारे काम करने पड़ेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हो, अगर आप लोगों को मेरा गेम प्ले अच्छा लग रहा है, आप लोग एंजॉय कर रहे हो, और अगर आप लोग चाहते हो कि ऐसे ही गेमिंग वीडियोस और भी मैं अपलोड करूं जल्दी जल्दी, तो आप लोग जरूर से subscribe कर सकते हो, क्योंकि आप लोग यहाँ पर सब्सक्राइबर रेशियो देख सकते हो कि कितने कम परसेंट लोगों ने बस मुझे subscribe करके रखा हुआ है। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप लोगों को मेरा गेम प्ले अच्छा लग रहा है, एंजॉय कर रहे हो, तो मेरे भाई जरूर से तुम लोग subscribe कर देना, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने चाहिए। तुम लोग subscribe करोगे और ज्यादा से ज्यादा लाइक करोगे तभी तो मुझे पता चलेगा ना कि आप लोगों को मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है, मेरा गेम प्ले अच्छा लग रहा है, तभी तो मैं और भी जल्दी जल्दी आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे गेम प्लेस लाऊंगा।
और गेमर्स तुम लोग जल्दी से जल्दी ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर करवा दो यार, मुझे पता है तुम लोग करवा सकते हो, तुम लोगों के लिए सब कुछ पॉसिबल है। और इस वीडियो पे मैं फाइव थाउजेंड का लाइक गोल रखता हूँ, तो जल्दी से तुम लोग लाइक गोल कंप्लीट करवा दो। तुम लोग करवा सकते हो मेरे भाई लाइक गोल जल्दी से जल्दी कंप्लीट, एक ही लाइक तो तुम लोगों को करना है। तो जल्दी से जल्दी मैं वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा। एंड उस पे फिर हम लोग पकड़ने वाले हैं जेट्रागॉन को, और पैलेडियस और निक्रोमस भी यहाँ पर कैच करने के लिए बचे हुए हैं, तो उनसे भी हम लोगों को फाइट करना है। और अभी ट्रेनर टावर बॉसेस को भी हम लोगों को डिफीट करना है। तो अभी palworld में बहुत से काम ऐसे बचे हुए हैं जो हमें कंप्लीट करना है, तो जल्दी से जल्दी तुम लोग लाइक गोल कंप्लीट करा दो। तब तक से मैं जाता हूं तुम्हारे लिए 600 डेज की वीडियोस को बनाने के लिए। तब तक के लिए गुड बाय।